हेलो बच्चों, हम अपने आसपास बहुत सी रासाइनिक अभिक्रियाइं देखते हैं। इन रासाइनिक अभिक्रियाओं में नए उत्पात तो मिलते ही हैं, साथ में हमें कई प्रकार के लक्षन भी दिखते हैं। जैसे कुछ रासाइनिक अभिक्रियाओं में पदार्थों की अवस्था में परिवर्तन होता है कुछ में उनके रंग बदल जाते हैं कुछ रासाइनिक अभिक्रियाओं में तापमान में परिवर्तन होता है तो कुछ में गैस उत्पन होती है चलिए हम भी एक क्रिया कलाप करते हैं और इस क्रिया कलाप में हम जो राइसाइनी कभी क्रिया करेंगे देखेंगे कि उसमें कौन सा नया उत्पाद मिलता है और कौन सा लक्षन हमें दिखाई देता है इसके लिए देखें मेरे पास ये है जिंग का चूण और इसमें है तनू हाइड्रोक्लोरिक आम्ब यानि कि HCl हम ये जो जिंग का चूण है इसको परक्नली में थोड़ा सा डाल लेते हैं और आप क्यूंकि हम तनू HCl यानि की ऐसे डियूज करने जा रहे हैं तो हम होल्डर की साहता से पहले इसे पसा लेते हैं परक्नली को इस तरह से अच्छी तरह ग्रिप में ले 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 और फिर ये जो तनू HCl है इसे धीरे धीरे इसमें डाल लेते हैं देखे बच्चों जिनके आसबस आपको ये क्रिया दिखाई दे रही है। चलिए एक और काम करते हैं हम इसे इस प्रकार से रख कर इसके पास माचिस जो है माचिस की तीली जला कर ले जाते हैं देखेंगा ध्यान से क्या होता है? देखो बच्चो, आपको ये लॉऌ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है? देखें ध्यान से, आप ध्यान से किजेगा इसको. तो हमने देखा कि जब जलती हुई माचिस की तीली को हम परकणली के मुख पर ले गये तो उसकी लौ बढ़ गई आप जानते हैं ऐसा क्यों हुआ इसका कारण यह है कि जब जिंक तनू-HCl से अभिक्रिया करता है तो जिंक क्लोराइड बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो इस परक्नली से निकलने लगी जिसके कारण जो माचीस की तीली की जो लौ वो बढ़ गई थी क्योंकि हाइड्रोजन गैस जोलंशील भी है तो इस नासाइनिक अभिक्रिया का जो समीकरण है वो भी आप यहां पर देख सकते हैं